घोर कलयुग आने पर मनुष्य पुन्य कर्म से दूर रहेंगे, दुराचार में फंस जाएंगे और सबके सब सत्य भाषण से मुंह फेर लेंगे, दुसरो की निन्दा में तत्पर रहेंगे, पराये धन को हडप लेने की इच्छा करेंगे, उनका मन परायी स्त्रीयों में आसक्त रहेगा तथा वे दूसरे प्राणियों की हिंसा किया करेंगे। अपने शरीर को ही आत्मा समझेंगे, मुढ, नास्तिक और पशुबुद्धि रखने वाले होंगे, माता पिता से द्वेष करेंगे, ब्राह्मण लोभरुपी ग्राह के ग्रास बन जाएंगे, वेद बेचकर जीविका चलाएंगे, धन का उपार्जन करने के लिए ही विद्या का अभ्यास करेंगे और मद से मोहित रहेंगे, अपनी जाति के कर्म छोड़ देंगे, प्रायः दुसरो को ठगेंगे, तीनों काल की सन्ध्योपासना से दूर रहेंगे और ब्रह्मज्ञान से शून्य रहेंगे। समस्त क्षत्रिये भी स्वधर्म का त्याग करने वाले होंगे, कुसंगी, पापी और व्यभिचारी होंगे, उनमें शौर्य का अभाव होगा। वे कुत्सित चौर्य कर्म से जीविका चलाएंगे, शुद्रो का सा वर्ताव करेंगे और उनका चित काम का किंकर बना रहेगा। वैश्य संस्कारभष्ट, स्वधर्मत्यागी, कुमार्गी, धनोपार्जनपरायण तथा नाप तौल अपनी कुत्सित विचार का परिचय देने वाले होंगे। कलयुग की शूद्र अपना कर्म धर्म छोड़कर उज्जवल वेशभूषा से विभूषित हो व्यर्थ घूमेंगे, उनके विचार धर्म के प्रतिकूल होंगे, वे कुटिल और द्विजनिंदक होंगे। यदि धनी हुए तो कुकर्म में लग जाएंगे, विद्वान हुए तो वाद विवाद करने वाले होंगे, अपने को कुलीन मानकर कुलीन कन्याओं के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करेंगे। वे लोग अपनी अधिकार सीमा से बाहर जाकर द्विजोचित सत्कर्मों का अनुष्ठान करने वाले होंगे। कलयुग की स्त्रियां प्रायः सदाचार से भ्रष्ट और सदा पति का अपमान करने वाली होगी, सास ससुर से द्रोह करेगी, किसी से भय नहीं मानेगी, मलिन भोजन करेंगी, कुत्सित हाव भाव में तत्पर होंगी, उनका शील स्वभाव बहुत ही बुरा होगा और वे और अपने पति की सेवा से सदा ही विमुख रहेंगी। परोपकार समान दूसरा कोई धर्म नहीं है। आथ जिस छोटे से छोटे उपाय से इन सब पापों का तत्काल नाश हो जाएगा।